हेलो फ्रेंड्स, मैं रविंद्र कुमार रवि, मेरे इस YouTube channel RKR graphics में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एडोबी Pagemaker में स्टैंडर्ड टूल बार गायब हो जाने के बाद दोबारा से लाते कैसे हैं। देखिए अखिलेश राज जी का कमेंट आया है, स्टैंडर्ड टूल बार कैसे लाए Pagemaker में। सबसे पहले अखिलेश जी आपको बहुत बहुत धन्यवाद मेरा वीडियो देखने और कमेंट करने के लिए। दोस्तों वीडियो को शुरू करता हूं और आप सभी को बताता हूं standard tool bar hide हो जाने के बाद लाते कैसे हैं। इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और लाइक भी कर दीजिए। दोस्तों आप इस चैनल पर नए हैं तो वीडियो के नीचे दिए गए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबाकर ऑल कर दीजिए और भी नए नए वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों ये देखिए एडोबी Pagemaker 7.0 को मैं ओपन करके रखा हूँ। इस Pagemaker में सबसे पहले देखिए मेन्यू बार है, इसके नीचे देखिए स्टैंडर्ड टूल बार है। अगर आपके Pagemaker में टूल बार शो नहीं हो रहा है तो इसे लाएंगे कैसे, देखिए मैं पहले इसे हाइड करता हूँ। यहाँ से देखिए मैं क्लोज कर देता हूँ। अब देखिए Pagemaker से हाइड हो गया है टूल बार। अब इसे लाने के लिए मेन्यू बार में जाएंगे, यूटिलिटीज में जाएंगे, प्लगइन्स में जाएंगे, उसके बाद सबसे नीचे से दूसरे नंबर पे देखेंगे शो हाइड टूल बार है, इस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद टूल बार शो होने लगेगा। देखिए फिर से मैं इसे एडजस्ट कर देता हूँ जहाँ पे था ये पहले। माउस से लेफ्ट क्लिक दबाकर यहाँ से ड्रैग करेंगे और यहाँ रूलर के पास लाकर छोड़ेंगे तो फिर से एडजस्ट हो जाएगा रूलर के ऊपर। देखिए मेन्यू बार के नीचे एडजस्ट हो गया टूल बार। अगर आपके Pagemaker में टूल बार गलती से कभी हाइड हो जाता है तो इस तरह से लाएंगे। एक बार और आपको मैं दिखाता हूँ कैसे लाएंगे। मेन्यू बार में जाएंगे, यूटिलिटीज में जाएंगे, प्लगइन्स में जाएंगे, सबसे नीचे आएंगे, दूसरे नंबर में देखेंगे शो हाइड टूल बार। अगर इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए अब हाइड हो गया। इस तरह से गलती से कभी आपके Pagemaker से टूल बार हाइड हो जाता है तो इसे लाने के लिए यूटिलिटीज में जाएंगे, प्लगइन्स में जाएंगे, नीचे से दूसरे नंबर में देखेंगे शो हाइड टूल बार, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद शो होने लगेगा स्टैंडर्ड टूल बार। दोस्तों अब आप समझ गए होंगे एडोबी Pagemaker में स्टैंडर्ड टूल बार गायब हो जाने के बाद दोबारा से लाते कैसे हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।